सुप्रभात। आज मैं आपके समक्ष एक प्रस्तुति प्रस्तुत करने जा रहा हूं, जो कि है एकल ट्यूब तथा बहु ट्यूब गिरती परत वाष्पीकरणकारी प्रोटोटाइप का पिघले हुए मक्खन के वाष्पीकरण पर एक प्रायोगिक अध्ययन। तो इस प्रस्तुति में मैं अपना एक शोध पत्र, जो कि भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान में किया गया था, पर आधारित है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, मक्खन एक वसायुक्त डेयरी उत्पाद है जो कि एक तेल में पानी प्रकार का इमल्शन या पायस है, जो विशेष रूप से दूध और दूध उत्पादों से प्राप्त होता है। घी, जो कि मक्खन का ही एक अत्यधिक संशोधित तथा स्वच्छ रूप है, जिसे पारंपरिक रूप से मक्खन को उबाल करके बनाया जाता है। पर मक्खन से घी इत्यादि बनाने में कुछ समस्याएं हैं, जैसे घी बॉयलर में बैच दर बैच उत्पाद की गुणवत्ता में भिन्नता होती है। उसके कारण घी बॉयलर और अन्य उत्पादन उपकरणों में उच्च तापीय ऊर्जा की खपत भी होती है तथा घी के निरंतर उत्पादन के लिए कई घी बॉयलरों की आवश्यकता होती है। लगातार निरीक्षण के कारण जो ऑपरेटर है उस पर अधिक तनाव तथा थकान हो जाती है। प्रसंस्करण में ऊष्मा पुनः उत्पादन काफी जटिल प्रक्रिया है, इसीलिए घी और अन्य उत्पाद बनाने हेतु एक प्रणाली की आवश्यकता है जिसमें कि निम्नलिखित गुण हो, जो कि हैं ऊर्जा कुशलता, जिसमें ऊष्मीय तथा विद्युतीय दोनों कुशलताएं हो, ऊष्मा पुनः उत्पादन की संभावनाएं और स्वाद और बनावट के संबंध में एक रूपता का होना। इस शोध कार्य के औचित्य ये थे कि वाष्पीकरणकारी उपकरणों का चुनाव क्यों किया गया। पहली बात, उत्पाद ऊष्मा क्षेत्र में कम समय के लिए रहता है, जिससे कि क्या होता है, ऊष्मा संवेदनशील उत्पादनों के संचालन और प्रसंस्करण के लिए यह एक तार्किक व उचित माध्यम हो जाएगा। उत्पाद की पतली परत के कारण उच्च ऊष्मा स्थानांतरण और उच्च ऊष्मा दर मिलती है, इसलिए अत्यधिक चिपचिपे पदार्थों को जिनकी पपड़ी बन सकती हो को आसानी से प्रसंस्कृत किया जा सकता है। उत्पाद के कम ठहराव समय के कारण, जो कि उत्पाद में कम दुष्प्रभाव और अपघटन तथा ज्यादा उत्पादन हो, ऐसा करें। यह एक स्वच्छ प्रक्रिया है क्योंकि पूरी तरह बंद वातावरण में होती है। ऑपरेटरों पर कम शारीरिक तनाव होता है क्योंकि उनके द्वारा केवल छोटे वाल्वों को बंद या खोलना होता है। उत्पाद की लगभग एक समान गुणवत्ता मिलती है क्योंकि प्रक्रिया सतत या लगातार होगी। प्रक्रिया क्षेत्र में कम उत्पाद मात्रा का होना, इसीलिए वाष्पीकरणकारी उपकरण डिजाइन का प्रयोग किया गया, चुनाव किया गया। परंतु वाष्पीकरणकारी उपकरणों के डिजाइन हेतु अनुभवजन्य या प्रायोगिक समीकरणों के लिए लगभग कोई डेटा उपलब्ध नहीं है। खास करके वसा युक्त पदार्थों के लिए। दुग्ध पदार्थों के लिए तो है, वसा युक्त पदार्थों के लिए लगभग कोई डेटा उपलब्ध नहीं है। वाष्पीकरणकारी उपकरणों द्वारा पिघले हुए मक्खन से नमी के वाष्पीकरण के संबंध में भी कोई डेटा उपलब्ध नहीं था। सामान्यतः वाष्पीकरणकारी उपकरणों में विलायक वाष्पित होता है, परंतु पिघले हुए मक्खन के संदर्भ में विलेय को वाष्पीकृत करने की आवश्यकता है। इसीलिए ये दो उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए शोध कार्य किया गया, जिसमें पहला था पिघले हुए मक्खन के वाष्पीकरण हेतु एकल ट्यूब तथा बहु ट्यूब गिरती परत वाष्पीकरणकारी प्रोटोटाइपों का विकास करना तथा दूसरा विकसित वाष्पीकरणकारी प्रोटोटाइपों का पिघले हुए मक्खन से नमी के वाष्पीकरण हेतु वाष्पीकरणकारी प्रदर्शन का मूल्यांकन करना। तो पहले में हो गया डिजाइन, दूसरे में हो गया उसका मूल्यांकन। तो इसलिए दो विभिन्न उपकरणों का निर्माण किया, जिसमें पहला था एकल ट्यूब गिरती परत वाष्पीकरणकारी प्रोटोटाइप, जिसे single tube falling film evaporator कहते हैं और अब संक्षिप्त में STFFE के नाम से हम जानेंगे इस प्रेजेंटेशन के लिए। और दूसरा बहु ट्यूब गिरती परत वाष्पीकरणकारी प्रोटोटाइप, जिसे multi tube falling film evaporator भी कहते हैं और संक्षिप्त में अब हम MTFFE के नाम से इस प्रेजेंटेशन के लिए जानेंगे, का निर्माण डेयरी अभियांत्रिकी प्रभाग राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान Karnal में पिघले हुए मक्खन से नमी वाष्पीकरण हेतु निर्माण हुआ, जिसमें सभी प्रत्यक्ष संपर्क भागों का स्टेनलेस स्टील SS 304 से निर्माण किया गया था और विभिन्न डिजाइनिंग समीकरण जो कि यहाँ निम्नलिखित हैं उनका इस्तेमाल करके बनाया गया। तो यहाँ हम देख रहे हैं इस स्लाइड में जो पहले दो तस्वीरें चित्र हैं, ये उल्टे हाथ की तरफ, ये STFFE के लिए वितरक प्लेट असेंबली और उसकी हटाने योग्य विस्तृत प्लेटों का निर्माण दिखा रहा है। इससे क्या होगा कि हम अलग अलग परत मोटाइयों का निर्माण कर पाएंगे चलाने के दौरान। दूसरे भाग में हम देख रहे हैं सीधे हाथ की तरफ प्री डिस्ट्रीब्यूटर प्लेट, मुख्य वितरक प्लेट और ऊपरी तथा निचली तरफ की ट्यूब शीट निर्माणाधीन प्रोटोटाइप में कैसी दिखाई देती है। अब यहाँ हम इस चित्र में देख पा रहे हैं कि STFFE का योजनाबद्ध आरेख तथा इसका एक चित्र, जिसमें एक ऊपर संतुलन टैंक है, यहाँ पर हम देख रहे हैं संतुलन टैंक है एक पाइप के द्वारा जो कि एक ऑन ऑफ वाल्व के जरिए इक्विपमेंट में उपकरण में जुड़ा हुआ है। इस उपकरण में दो पाइप है, अंदर वाली पाइप पिघले हुए मक्खन के लिए, बाहर वाली पाइप स्टीम के लिए या फिर भाप के लिए है, जो कि एक भाप कंट्रोल वाल्व द्वारा नियंत्रित किया जाता है। इसी तरह MTFFE का योजनाबद्ध आरेख, इसमें हमारे 5 ट्यूब 5 पाइपलाइन पिघले हुए मक्खन के लिए और बाहर वाला स्टीम के लिए, नीचे एक वेपर सेपरेटर जिसे वाष्प विभाजक भी कहते हैं और एक वाष्प ब्लोअर दिया हुआ है जिससे कि हम जो पानी के वाष्प निकलेंगे उसको हटा सकें। ये उसका तकनीकी विवरण है दोनों का। प्रायोगिक योजना के लिए पूर्ण फैक्टोरियल या फुल फैक्टोरियल डिजाइन का उपयोग किया गया, जिसमें 2 स्वतंत्र चर और 4 आश्रित चर थे। 2 स्वतंत्र चर STFFE के लिए परत की मोटाई और भाप दबाव, जो 3 स्तरों पर ये 3 स्तर दिए हुए हैं, और MTFFE के लिए भाप दबाव तथा पंप गति, ये 2 स्वतंत्र चर MTFFE के लिए किए गए। सभी प्रयोग STFFE के लिए 3 प्रतियों में और MTFFE के लिए 2 प्रतियों में किए गए। और आश्रित चर जो थे वो भाप मितव्ययिता या स्टीम इकोनॉमी, विशिष्ट भाप खपत, वाष्पीकरण दर और वाष्पीकरण अनुपात थे। सांख्यिकी विश्लेषण के लिए दो तरफा ANOVA, PROC ANOVA, SAS software संस्करण 9.3 का उपयोग करके सांख्यिकी विश्लेषण किया गया और प्रयोगात्मक तथा अनुमानित वाष्पीकरण प्रदर्शनों के मान के बीच सांख्यिकी महत्व के अंतर के लिए टुकीस टेस्ट मॉड्यूल का उपयोग किया गया। MS Excel software द्वारा लेखाचित्र प्रदर्शन तथा गणितीय गणना की गई। तो ये STFFE का सांख्यिकी विश्लेषण दिखा रहा है, जिसमें हमने पाया है कि ये चारों के चार आश्रित चर थे, ये 1% स्तर पर महत्वपूर्ण पाए गए, जिसमें हम देख रहे हैं कि स्टीम इकोनॉमी जो फिल्म थिकनेस, जो हमारी फिल्म थिकनेस है उसके हिसाब से घट रही है और स्टीम प्रेशर पर बढ़ रही है। दूसरे चित्र में दिखाया हुआ है स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन जो हमारा फिल्म थिकनेस से बढ़ रहा है, 2, 3 और 4, 4 पर ज्यादा है और स्टीम प्रेशर पर घट रहा है। तीसरा जो है हमारा वाष्पीकरण दर, ये हमारा फिल्म थिकनेस पर घट रहा है, ये पहले की तरह क्या की तरह ही है और स्टीम प्रेशर पर बढ़ रहा है। जबकि चौथा जो है इवेपोरेशन रेशो, ये हमारा फिल्म थिकनेस पर बढ़ रहा है और स्टीम प्रेशर पर घट रहा है। इसी तरह MTFFE के लिए चारों आश्रित चर है, यह भी महत्वपूर्ण पाए गए, पर इसमें सभी स्रोत महत्वपूर्ण नहीं थे। स्टीम इकोनॉमी के लिए सिर्फ स्टीम प्रेशर जो बढ़ते क्रम में महत्वपूर्ण था और स्पेसिफिक स्टीम कंजम्पशन में स्टीम प्रेशर जो घटते क्रम, वाष्पीकरण दर ये दोनों पर महत्वपूर्ण था और ये इवेपोरेशन रेशो वो भी दोनों पर महत्वपूर्ण था। तो अब हम निष्कर्ष पर आते हैं। निष्कर्ष के लिए हम ये जान रहे हैं कि जो प्रदर्शन मापदंड थे इसमें सबसे ज्यादा 2 मिलीमीटर परत मोटाई पर भाप मितव्ययिता पाई गई, वाष्पीकरण दर भी पाई गई और विशेष भाप खपत में 4 मिलीमीटर मोटाई पर यह सबसे ज्यादा थी और वाष्पीकरण अनुपात भी 4 मिलीमीटर पर सबसे ज्यादा था। MTFFE हेतु हमने यह पाया कि भाप के दबाव 2.8 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर स्टीम इकोनॉमी सबसे ज्यादा थी, वाष्पीकरण दर सबसे ज्यादा था। पर अगर हम विशिष्ट भाप खपत और वाष्पीकरण अनुपात की बात करें तो ये 1.9 मतलब सबसे कम स्टीम दबाव पर ये दोनों चर ज्यादा थे। तो यह प्रणाली कम तापीय चालकता तथा कम नमी वाले उत्पाद के साथ उच्च भाप मितव्ययता का प्रदर्शन करता है और गिरती परत वाष्पीकरणकारी उपकरणों को मक्खन से नमी वाष्पीकरण के लिए उपयोग किया जा सकता है। धन्यवाद।